सो ये मोस्ट अवेटेड वीडियो है। आप में से कई से स्टूडेंट वेट कर रहे थे इस पर्टिकुलर वीडियो का। आप में से कई से स्टूडेंट हो जिनका कॉलेज makaut के अंडर में आता है एंड आपका टारगेट है कि मेरा जो First Semester का जो CGPA है वो 9+ CGPA आ जाए। तो लाइक मुझे क्या करना चाहिए, क्यों करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, ये सब कुछ डिस्कस करेंगे। आप में से कई से स्टूडेंट ऐसे हो जो कि नॉन सी एस से बिलोंग करते हो एंड हो सकता है लाइक आपका सेकेंड ईयर में ब्रांच चेंज करने का मन है कि लाइक मैं अभी सपोज इलेक्ट्रिकल लिया हूँ, मैकेनिकल लिया हूँ, ई सी लिया हूँ एंड नेक्स्ट ईयर में मैं C S C, I T, E C, मतलब जो भी आपका ब्रांच अपग्रेड करने का मन है वो मैं प्राप्त कर सकूँ। तो देखो उसके लिए तो CGPA आपको अच्छा लाना ही पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि बिना CGPA अच्छा लाए आपका ब्रांच चेंज नहीं होगा एंड काफ़ी कम ही बच्चों को ये मौका दिया जाता है। तो ये भी मैं बताऊंगा कि लाइक उसके लिए कितना CGPA लाना चाहिए तभी जाकर के वो ब्रांच चेंज हो सकता है। तो सब कुछ डिस्कस करेंगे, ठीक है, तो बने रहिए। एंड जो ही बच्चे लाइक अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपका कॉलेज makaut के अंडर में है तो makaut से रिलेटेड कई सारे वीडियोस आने वाली इस चैनल पर एंड प्रोडक्टिव आने वाली है, ठीक है। लाइक अभी ये वीडियो आए तो हो सकता है नेक्स्ट टाइम कुछ और कोई वीडियो आएगा, लेकिन makaut के कंटेंट रहेगा, ठीक है। तो मेक श्योर ये चैनल है आप सब्सक्राइब कीजिए, आपके जो फ्रेंड है शेयर जरूर कीजिए। तो देखो यूट्यूब पर तो कई सारे कंटेंट है जहाँ पर क्लियर लिखा रहता है कि how to get 10 CGPA। आपको ही पता है कि लाइक कितने सारे बच्चे 10 CGPA प्राप्त करते हैं। तो ये मतलब एक तरह से बोला जाता है बकवास वीडियोज़ है, ठीक है, मतलब बिल्कुल विश्वास करना नहीं चाहिए, क्योंकि देखो 10 CGPA लाने के लिए कोई बच्चा वीडियो नहीं देखता है, ठीक है, वो उस पर डिपेंड करता है कि लाइक उसके अंदर वो कैपेसिटी है कि नहीं है चीज़ों को कैप्चर करने का, ठीक है, वो टेंशन पर डिपेंड करता है। कोई रूल नहीं है कि हाँ जी आप अगर ये फॉलो किए तो आपका 10 CGPA आ जाएगा। 9 CGPA आप ला सकते हो, लेकिन 10 CGPA लाना देखो ये आप पर डिपेंड करता है। आप अगर 10 CGPA लाना चाहते हो तो आप अभी बैठ के वीडियो नहीं देख रहे होते, ठीक है, आप पढ़ाई कर रहे होते, तो आप ये तरह समझो, ठीक है। लेकिन हाँ 9+ CGPA लाना ज़्यादा टफ है नहीं, आप ला सकते हैं। हम लोग स्टार्टिंग से डिस्कस करते हैं, ठीक है, कि सेफ बाउंड्री क्या होना चाहिए अगर आप प्लेसमेंट के लिए बात करें तो। मैं हर एक टॉपिक को टच करूंगा, ठीक है, तो कोई टॉपिक मिस मैं नहीं करने वाला हूँ, आप लोग बने रहिए, वीडियो पूरा एंड तक देखिए। देखो प्लेसमेंट के लिए आपसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं होता है CGPA का। आप ऐसा मत सोचो कि आपका कंपनी 9+ CGPA आपसे डिमांड करेगा। तो आप पूछोगे तो मैं 9+ CGPA मैंने क्यों लिखा, ये जो आप देख रहे हो मतलब पोस्टर कि 9+ CGPA में लिख रखा हूँ, ध्यान समझो, ठीक है। देखो first year, second year, third year, fourth year आपके 4 साल है, ठीक है। फर्स्ट ईयर में CGPA लाना आसान होता है as compare to second year and third year. First year में CGPA लाना आसान होता है, फोर्थ ईयर में CGPA लाना आसान होता है, लेकिन second year and third year में CGPA लाना काफ़ी टफ होता है। मतलब कि मैं ये बोलना चाहता हूँ कि 9+ CGPA आप ला सकते हो फर्स्ट ईयर में, फोर्थ ईयर में, लेकिन वही 9+ CGPA आप सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर में अगर लाना चाहोगे तो काफ़ी मतलब आपको मेहनत करना पड़ेगा।
मतलब वो आप पर भी डिपेंड करता है, मैं बस बता दिया हो क्या ये नहीं है, वो आप पर काफ़ी डिपेंड करने वाला है। लाइक अभी मैं जो बोलूँगा आप अगर फॉलो किए तो आपका लाइक 9 प्लस सी जी पी आ सकता है फर्स्ट ईयर में, फोर्थ ईयर में, लेकिन जो सेकेंड ईयर थर्ड ईयर है ना, ये आपका पोटेंशियल पर डिपेंड करता है। तो मैं चाहता हूँ कि आप जो भी बच्चे हो फर्स्ट ईयर में फोर्थ ईयर में जो CGPA है वो 9 प्लस मेंटेन करके रखिए, सो that आपका जो ओवरऑल जो CGPA है चारों साल का Btech का या बी आप जो कर रहे हो वो 8 प्लस होना ही चाहिए। तो प्लेसमेंट के लिए मैं सेफ बाउंड्री आपको बताना चाहूँगा कि 8 प्लस ला के रखिए, ठीक है। आपसे वैसे 8 प्लस CGPA कोई पूछेगा भी नहीं कि आपका 8 प्लस CGPA है कि नहीं है, लेकिन आप अगर रेज्यूमे में मेंशन करते हो ना तो सामने वाला को एक इम्प्रेशन पड़ता है। इंटरव्यूअर का जो क्राइटेरिया वो इतना है कि हाँ जी आपका C G P A six C G P A होना चाहिए। अगर आपका सिक्स CGPA है then yes you are qualified for the interview round और एग्ज़ाम आप जो दे रहे हो इंटरव्यू के पहले। लेकिन फिर भी आप रेज्यूमे तो मेंशन करोगे ना, तो इन फ्यूचर सपोज आप कोई और कंपनी के लिए अप्लाई कर रहे हो, कोई और पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो, तो वो देखने में ख़राब सा ना लगे, ठीक है। तो एट प्लस CGPA एक अच्छा इंप्रेशन बनाता है और जो भी कोई इंटरव्यूअर आपसे इंटरव्यू ले रहा है तो ठीक है। तो इसलिए बच्चों को बोलता हूँ कि आपको एट प्लस CGPA ही लाना चाहिए, मतलब एट से लेकर के एट पॉइंट फाइव के बीच में लाना पड़ेगा। नाइन प्लस CGPA रिक्वायरमेंट नहीं होता, उतना इंप्रेशन भी नहीं बनाना है, ठीक है। नाइन प्लस CGPA अगर मेंटेन करने जाओगे तो हो सकता है आपका जो मेन सब्जेक्ट है उस पर ज़्यादा फोकस नहीं कर रहे हो एंड मतलब सेमेस्टर का जो सब्जेक्ट है उस पर कुछ ज़्यादा समय स्पेंड कर दिए। मतलब देखो आपका अगर टारगेट सपोज प्लेसमेंट ही है, पहले आपको मतलब आपका जो कोर्स सब्जेक्ट है उस पर फोकस करना चाहिए। आपका डीएससी हो गया, सी हो गया, मैथमेटिक्स हो गया। मैथमेटिक्स सपोज आप अगर गेट के एस्पिरेंट हो, बाकी जो सब्जेक्ट है लाइक फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, आपका Engineering डायग्राम हो गया, ठीक है, बाकी जो लैब वगैरह हो गया, तो इकोनॉमिक्स भी है, ठीक है, makaut में आता है इकोनॉमिक्स, बहुत बेकार, मतलब बहुत बेकार बेकार सब्जेक्ट भरा हुआ है makaut में, ठीक है। आप इकोनॉमिक्स पढ़ोगे सेकेंड सेमेस्टर में तो ऐसे सब्जेक्ट है तो काफ़ी बोरिंग है, तो ट्राई करना उस पर थोड़ा कम समय देने का। तो इसलिए मैं बता रहा हूँ कि आपको ओवरऑल देखना पड़ेगा कि मेरा ओवरऑल कितना आ रहा है। तो यहाँ से ये समझ में आया कि आपका फर्स्ट ईयर में एंड फोर्थ ईयर में नाइन प्लस CGPA लाना ही पड़ेगा किसी हाल में भी, ठीक है। अगर नहीं ला पाते हो तब सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में आपको और ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा। आपके पास जब ऑप्शन है तो आप क्यों नाइन प्लस क्यों नहीं ट्राई कर सकते हो? आपके पास अगर ऑप्शन है नहीं तब तो ऑब्वियसली सेकेंड ईयर में ही आपको लाइक पूरा मेहनत करना पड़ेगा, लेकिन जब ऑप्शन है तो अच्छा बात है, आप नाइन प्लस के लिए ट्राई कीजिए। तो प्लेसमेंट के लिए देखो ज़्यादा रिक्वायरमेंट होता है नहीं अभी तक, मतलब मैं खुद मैक्सिमम देखा हूँ कि सेवन पॉइंट जीरो का रिक्वायरमेंट है, उससे ज़्यादा मैं अभी तक नहीं देखा हूँ। मैं भी कई सारे लाइक कंपनी में बैठ चुका हूँ, ठीक है, लगभग बारह से पंद्रह कंपनी में बैठ चुका हूँ। जो भी कंपनी आई थी ऑन कैंपसिंग में, ठीक है, किसी भी कंपनी का रिक्वायरमेंट एट प्लस CGPA नहीं था। मतलब मैं खुद देखा हूँ कि हाँ एक कंपनी था जिसका मुझे एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा है, सेवन पॉइंट फाइव था, मे बी शायद वो एक दो होगा, लेकिन मैक्सिमम जो कंपनी में मैं यही देखा सबका सिक्स CGPA रिक्वायरमेंट था। एंड हाँ, क्लास टेंथ एंड क्लास ट्वेल्थ का मार्क्स मैं देखा था कि आपका जो ट्वेल्थ का मार्क्स है एग्रीगेट सेवेंटी परसेंट से ऊपर होना चाहिए, मतलब ये अच्छी अच्छी कंपनियाँ जो होती है। लेकिन फिर भी देखो मान के चलो कि जो सौ कंपनी है, सौ में से नब्बे कंपनी ऐसे होंगी ही जिनका रिक्वायरमेंट सिक्स CGPA होता है एंड टेंथ ट्वेल्थ में मार्क्स जो है वो सिक्सटी परसेंटेज होता है, सिक्स या सेवेंटी परसेंट होता है मैक्स टू मैक्स, ठीक है। एट्टी परसेंट कोई नहीं पूछता, लेकिन बात वही रहा ना कि लाइक एक रिज्यूमे मेंशन करना अच्छा बात। अब जो क्लास टेंथ ट्वेल्थ हो चुका है वो छोड़ दो, ठीक है, उसको भी याद पे कुछ मतलब बनता है नहीं। अभी CGPA का बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो मतलब मैं खुद देखा हूँ सेवन CGPA या सेवन पॉइंट फाइव CGPA था, एट CGPA मैं अभी तक नहीं देखा हूँ। मैं टोटल लाइक बारह से पंद्रह एग्जाम दे चुका हूँ ऑन कैंपसिंग जो हम लोग कॉलेज में हुआ था, ठीक है। इंपॉर्टेंस ऑफ फर्स्ट ईयर मैं बता ही चुका आपको कि फर्स्ट ईयर में आप अगर ढंग से पढ़ाई करते हो एंड वहाँ पर 9+ CGPA लाते हो तो लाइक आप एक बाजी सा मार गए, ठीक है। इंपॉर्टेंस ऑफ फर्स्ट ईयर तो मैं जैसे बताया कि फर्स्ट ईयर में आपके पास अपॉर्चुनिटी है, यहाँ पर अगर आप अगर अच्छे अच्छे CGPA लाते हो तो आपका जो ओवरऑल जो CGPA है वो एट प्लस आ ही जाएगा, ठीक है। एंड ओवरऑल अगर एट प्लस आता है तो काफ़ी बढ़िया की बात है, ठीक है, क्योंकि अगर फर्स्ट ईयर में सपोज आप अगर नाइन CGPA नहीं ला पाए, आप सपोज सेवन पॉइंट फाइव एट में ही अटक के रख गए, तो ओवरऑल जो है वो लाना एट प्लस वो थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो प्लीज़ फर्स्ट ईयर को ज़रा इंपॉर्टेंस दीजिए, ठीक है। ज़्यादा कैजुअली मत ले लीजिए कि हाँ जी चलो मैं तो प्रोग्रामिंग करूँ, मैं कोडिंग करूँ, ये बेकार से कौन करेगा, ठीक है। मतलब एक तरह से बोनस आप मान चल सकते हो इसको। ऐसे काफ़ी से स्टूडेंट हैं जो कि मुझे बोलते हैं कि फ़र्स्ट ईयर में तो मुझे काफ़ी प्रेशर महसूस हो रहा है। आपको अगर फर्स्ट ईयर में प्रेशर महसूस हो रहा है तो सेकेंड ईयर में क्या होगा? जो रियल प्रेशर है ना वो सेकेंड ईयर से स्टार्ट होता है। आपको अगर फर्स्ट ईयर में ही प्रेशर महसूस हो रहा है तो मतलब काफ़ी आप का दिक्कत होने लगा सेकेंड ईयर में। तो ऐसा बिल्कुल मत सोचना कि फर्स्ट ईयर में काफ़ी प्रेशर है, आ, समय नहीं मिल पा रहा है, कॉलेज जा रहा है तो कॉलेज से आने के बाद घर में कुछ सही से मैं कुछ कर नहीं पा रहा हूँ। फर्स्ट ईयर में तो आपको लाइक सब तो वही तो चीज़ है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, मैथमेटिक्स है, अलग क्या है, मतलब कुछ अलग नहीं है। अलग आपका पूरा में लैंग्वेज है, Engineering डायग्राम जो कि सेकंड सेमेस्टर में आएगा, मे बी शायद First Semester में कोई कोई बच्चों का, एंड मतलब और कुछ कुछ है। मेनली मतलब प्लेसमेंट के तौर पर देखो तो आपका एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है सी, सी प्लस प्लस, जावा, ठीक है, जो भी हो आपका, आपका पाइथन भी शायद सेकंड सेमेस्टर में सिखाया जाएगा, एंड डी एस ए है बस। बाकी सब तो लाइक आपका नॉर्मली है, कुछ अलग सा नहीं है, ठीक है। अलग सा जो है वो सेकेंड ईयर में आएगा। तो ऐसा बिल्कुल भी मत सोचिए कि फर्स्ट ईयर में काफ़ी प्रेशर है। प्रेशर को एंजॉय करना सीखिए। अगर प्रेशर को एंजॉय करना सीखते हो फर्स्ट ईयर में तो सेकेंड ईयर आपके लिए कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो काफ़ी रिलैक्स रहो, ठीक है, ज़्यादा मतलब स्ट्रेस मत लिया करो। एक बात मैं तो आपको बताना चाहूँगा, आप जो एग्ज़ाम देकर आए हो, लाइक आप अगर I T J के एग्ज़ाम दिए हो, डब्ल्यू बी जे एग्ज़ाम दिए हो, इतना आप लोग टफ एग्ज़ाम देने के बाद आप लोग इतना प्रेशर क्यों महसूस करो, मुझे तो समझ में नहीं आता है। आपने कितना बड़ा एग्ज़ाम से गुजर चुके हो एंड देन आप फर्स्ट ईयर जब प्रेशर ले रहे हो देन क्या मतलब बनता है उतना प्रेशर लेने का। तो आपके पास वो पोटेंशियल है, बस आप एक बस नया चीज़ सीख रहे हो, नया चीज़ में एंट्री की हो तो लग रहा है कि आपको प्रेशर है। तो ये जो प्रेशर है ना, इस सब्जेक्ट का प्रेशर नहीं है, ये जो प्रेशर है आप एक स्कूल स्टूडेंट से कॉलेज स्टूडेंट में गए हो उसका प्रेशर है, ये आप मान के चलो, ठीक है। क्योंकि आई टी जे जैसे एग्ज़ाम आप जब दे चुके हो, डब्ल्यू बी जी एग्ज़ाम दे चुके हो, तो ये सब क्या है, ये सब कुछ भी नहीं है। अब बात करते हैं ऑर्गेनाइज़र का, ठीक है। देखो makaut से बिलोंग करते हैं तो makaut का ऑर्गेनाइज़र आता है First Semester, सेकेंड सेमेस्टर, हर एक सेमेस्टर का आता है, ठीक है। तो प्लीज़ जो ऑर्गेनाइज़र है उसको स्टार्टिंग से फॉलो करना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। हो सकता है अभी न्यू एडिशन नहीं आया है तो जो ओल्ड एडिशन है उसको खरीद लीजिए। आपको सिंपली कॉलेज स्ट्रीट जाना है हावड़ा में, हावड़ा से हार्डली आधा घंटा लगता है थ्रू बस, ओके। वहाँ पर आपको वो बुक हब है, हर एक तरह का बुक आपको मिल जाएगा, तो वहाँ पर जाओ। अगर न्यू एडिशन नहीं है तो कोई पुराना एडिशन लो एंड पढ़ना स्टार्ट कर दो, वो काफ़ी हेल्प करता है। मतलब कई सारे बच्चे सोचते हैं कि अरे ये क्या, ये तो सब तो वही चीज़ है जो पूछा जा चुका है, लेकिन वही चीज़ घुमा फिरा कर वो एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो इसको ज़रा सीरियसली लेना, मतलब ज़्यादा कैजुअली मत ले लेना। वैसे आपको पता है कि लाइक जो बुक्स है, जो आपको बुक्स मिलता है, कितना उसमें कुछ कंटेंट रहता है, तो ऑब्वियसली कोई कंटेंट उतना नहीं पढ़ पाता है, तो एक मात्र वही ऑप्शन बचता है ऑर्गेनाइजर सबको, सबके लिए, जो कि ज़रूर करना भी चाहिए हर एक बच्चों को। उसके बाद आता है क्लास नोट्स, ठीक है। कई सारे लोग कहते हैं क्लास नोट्स तो कौन करेगा, देखो क्लास नोट्स इंपॉर्टेंट है। आपका कॉलेज ऑटोनोमस है तब तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ऑटोनोमस है तो पेपर कौन सेट करेगा, पेपर आपका टीचर सेट करेंगे। अब पेपर टीचर सेट कर रहे हैं तो ऑब्वियसली वही सवाल पूछेंगे जो वो पढ़ा चुके हैं बच्चों को, जो क्लास में पढ़ा चुके हैं। तो ऑटोनोमस है आपका कॉलेज तो क्लास नोट्स तो मस्ट, मतलब एक एक लाइन पढ़ के रख लो ऑटोनोमस के जो बच्चे। जो नॉन ऑटोनोमस है हो सकता है लाइक आपके क्लास में जो चीज़ नहीं पढ़ाया जा रहा है वो कुछ किसी और कॉलेज में पढ़ा चुका गया, कि पेपर जो सेट है तो makaut करने वाला है। लेकिन फिर भी मतलब ये मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ कि आप मतलब मैं बताऊँ अपना केस बताऊँ, ठीक है। मेरा जो मैथ्स था, ठीक है, तो मैथ्स का पूरा नोट्स मतलब मैं पढ़ता था जो सर करवाते थे, एंड 90% वहाँ से ही सवाल आते थे। मतलब क्वेश्चन नहीं आ जाता था, लेकिन हाँ जो सर लाइक ये टॉपिक पढ़ा है, ठीक है, वहाँ से सवाल ज़रूर आते ही आते थे। मतलब ऐसा कोई नहीं आता था कि सर आउट ऑफ टॉपिक से कुछ सवाल आ चुका है, क्योंकि उतना बड़ा बुक कौन पढ़ने जाएगा कि हम लोग उस वक्त लाइक प्लेसमेंट ओरिएंटेड लाइक पढ़ाई क्या करते थे, ठीक है, ज़्यादा मतलब ये जो नॉन प्लेसमेंट ओरिएंटेड है उतना मतलब फोकस नहीं दिया करते थे। तो हम लोग स्टार्टिंग से थिंकिंग करता है जो क्लास नोट्स उसको बड़े से फॉलो कीजिए, 90% वहाँ से कॉमन आ जाएगा। तो प्लीज़ आपका जो क्लास नोट्स है ना उसको बढ़िया से फॉलो कीजिए, वो फॉलो करते हो ढंग से करते हो ना। अगर क्लास नोट्स नहीं है तो ऑब्वियसली कहीं से जुगाड़ वगैरह कर लो, मतलब हर एक के ग्रुप में एक ऐसा फ्रेंड होता ही है जो कि डेली क्लास जाता है एंड डेली नोट्स बनाता है, ठीक है। तो कोई एक बंदा को पकड़ लो या कोई बंदी को पकड़ लो, ठीक है, जो डेली क्लास जाता है, जो डेली क्लास जाती है, <laughs> उनसे नोट्स इकट्ठा कर लो, ठीक है। हम लोग में तो लाइक यही होता करता था क्योंकि डेली कौन क्लास कौन जा पर जाता था, ठीक है। तो नोट्स का जुगाड़ हो जाएगा, ठीक है। आपको बस सीरियस लाना पड़ेगा अपने अंदर, ओके। वैसे अगर देखा जाए तो जो फीमेल कैंडिडेट है उनको कुछ ज़्यादा ही शौक होता है नोट्स बनाने का, ठीक है। तो लाइक आप उनको पकड़ सकते हो, मतलब पूरा ऐसा लगेगा ना लाइक आप कोई बुक पढ़ रहे हो, ठीक है। मतलब मैं खुद देखा हूँ कि उन लोग नोट्स ऐसे बनाते हैं, पेज पलटू, लाइक आप कोई बुक का पेज पलट रहे हो, आपको लगे नहीं लाइक कोई कॉपी का पेज पलट रहे हो, ठीक है। तो उनका भी अप्रोच कर सकते हो नोट्स के लिए, ओके। और बाकी आप अगर पढ़ोगे तो आपका एक अच्छा वहाँ से भी सोर्स बन जाएगा अच्छे मार्क्स लाने का, ठीक है। अब ये सवाल काफ़ी लोग पूछते हैं कि बेस्ट यूट्यूब चैनल, देखो मतलब मेरे अपने वक्त अब मैं फिजिक्स के लिए कौन सा चैनल फॉलो किया था मुझे याद नहीं, सच बताओ तो, ठीक है, कि फिजिक्स तो एक सेमेस्टर में ही था, केमिस्ट्री एक ही सेमेस्टर में था, Engineering डायग्राम एक ही सेमेस्टर में था, मतलब वो रिपीटेड नहीं था। मैथ्स जो रिपीटेड थे, तो मुझे मैथ्स का समझ में आ चुका है कि ये जो चैनल है काफ़ी बढ़िया चैनल है, तो ये चैनल आप नोट कर सकते हो, भगवान सिंह विश्वकर्मा, एंड उन्हीं के एक और चैनल है जयपाल विश्वकर्मा। ये काफ़ी बढ़िया चैनल है, मतलब ये जो टीचर जिस तरह से पढ़ाते हैं ना, मतलब आपको एक बार देखोगे ना पूरा मायने बैठ जा जाता है, तो आप चाह करके भी आप नहीं भूल सकते हो, मतलब इतना बेस्ट मुझे लगता है। उसके बाद सेकंड बेस्ट में बोलूँगा डॉक्टर गजेंद्र पुरोहित। कुछ कुछ कंटेंट है जो नहीं मिलेगा आपको दोनों ही जगह, ठीक है। तो लाइक जहाँ पर जो कंटेंट नहीं मिल रहा है वहाँ से ले सकते हो, लेकिन मैं अगर मुझे बोलो कि मैं कौन सा चैनल रिकमेंड करूँगा तो ये मैथ्स के लिए रिकमेंड करूँगा। बाकी देखो फिजिक्स केमिस्ट्री के लिए अभी जो चैनल कोई फॉलो कर सकते हो, ठीक है। और चैनल ऐसे फॉलो करना, मतलब ऐसा नहीं कि आप प्लेलिस्ट ही ओपन करके बैठ गए, बाद में पता चला कि ये जो प्लेलिस्ट है इसमें कुछ ऐसा चीज़ है जो कि सिलेबस में है ही नहीं। तो पहले क्या करना है, पहले makaut का जो सिलेबस है उसको कॉपी में नोट करना है, <clears throat> ठीक है, ये पहला काम हुआ। फिर देखो क्लास नोट्स में, ये क्लास नोट्स में उस टॉपिक में कहाँ तक पढ़ाया गया, क्योंकि हो सकता है एक जो टॉपिक है उसमें पूरा चीज़ नहीं पढ़ाया गया, बस कुछ ही चीज़ पढ़ाया गया। उसके बाद आप यूट्यूब में जंप मारिए। तो पहले यूट्यूब में जंप मत मारना। कई से स्टूडेंट यही करते कि अब फिजिक्स का ये चैप्टर है तो मैं ये चैप्टर को सर्च किया, एक वीडियो आ चुका है, मैं सब कुछ करना स्टार्ट कर दिया। ऐसा नहीं करना है, पहले सिलेबस को समझिए। कई सारे लोग सिलेबस ही नहीं समझते एंड लेक्चर देखना स्टार्ट कर देते हैं, तो ऐसा नहीं करना आपको। एक चीज़ और मैं ऐड करना चाहूँगा जो कि मैं एक बार लिखा नहीं, लैब काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मतलब हम लोग लैब जो है काफ़ी कैजुअल लेते हैं, बस गए एक्सपेरिमेंट किया आ चुके हैं, ठीक है। makaut में ना लैब का क्लासेस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि लैब में आप अच्छा स्कोर करते हो तो वहाँ पर फुल मार्क्स मिल जाता है, ठीक है। बाकी जो थ्योरी में आप ला सकते हो, तो लैब को मिस मत कीजिए। आप अगर लैब क्लास नहीं जा रहे हो तो प्लीज़ लैब विजिट कीजिए, क्योंकि एक्सपेरिमेंट जो होता है लाइक मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है, लाइक makaut के अगर बच्चे हो तो कुछ ऐसा अलर्ट किया जाता है, जैसे मान लो आपका फिजिक्स में टोटल दस तो एक्सपेरिमेंट करवाया गया, दस बारह तो करवाया गया, फिर एक लॉटरी होता है, मतलब चूज़ करना पड़ता है, मतलब टीचर लोग यहाँ पर कार्ड बोर्ड में क्लिक कराते हैं, देन चूज़ करना पड़ता है आप कौन सा चूज़ करोगे, ठीक है। तो कोई आपका हैंड जाता है वहाँ पर एंड आपको वो एक्सपेरिमेंट दे दिया जाता है। तो मतलब कि हर एक्सपेरिमेंट आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। एंड सपोज़ आपको कोई कैसा एक्सपेरिमेंट पकड़ा दिया गया जो कि आप नहीं किए हो, आपको नहीं पता है, तो लाइक आपको देन दूसरा एक्सपेरिमेंट दिया जाता है एंड कुछ एक मार्क्स डिडक्ट होता है। मतलब ऐसा नहीं है कि सपोज़ आपको सपोज़ कोई एक्सपेरिमेंट एक्स वाई जेड, ठीक है, आपको वो आपने वो चूज़ किया तो आपको वही करना पड़ेगा। आप चाहो तो इसको स्किप कर सकते हो एंड टीचर को बोल सकते हो कि जी मुझे नहीं आता है, मुझे दूसरा दीजिए, तो टीचर फिर आपसे पूछेगा, लेकिन आपका जो मार्क्स है डिडक्ट किया जाएगा, ठीक है। आपको ज़्यादा स्ट्रेस बिल्कुल भी मत लीजिए, ठीक है। आप लोगों ने काफ़ी मतलब डिफ़िकल्ट एग्ज़ाम दे करके यहाँ पर आज आए हो, ठीक है। ऐसा तो नहीं कि क्लास ट्वेल्थ से आप यहाँ पर डायरेक्ट जॉब मार लियो, आप मतलब कई से प्रेशर झेल चुके हो। इतने प्रेशर लेने के बाद भी आप प्लीज़ अपने आप को अनकम्फर्टेबल फील मत कीजिए, आप अपने आप को कंफर्टेबल फील कीजिए। कंफर्टेबल फील करोगे तो तभी आपका like nine plus C G P आसानी से आ जाएगा, ठीक है। और बाकी जो मैं नहीं बताया, बाकी सब जो यूट्यूब चैनल्स हैं लाइक सी हो गया, सी प्लस जावा हो गया, उसमें तो कई से चैनल है, आपको तो पता ही है, मतलब मैं तो वो सब डिस्कस कर ही चुका हूँ, तो आप वो सब फॉलो कर सकते हो। तो मैं ट्राई किया और एक पॉइंट कवर करने का, फिर भी आपको लगता है कि हाँ जी ये पॉइंट कवर नहीं हो सका, तो प्लीज़ आप मुझे ज़रूर अप्रोच कीजिए। मैं ट्राई करूँगा आपका जो डाउट है मैं सॉल्व करने का, अप्रोच ज़रूर कीजिए।